आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
तो देखो क्वेश्चन में कहा गया study the table and answer the given questions, data regarding total student strength boys and girls. देखो बॉयज और गर्ल्स की स्ट्रेंथ के बारे में बताया गया। ऑफ स्कूल्स, देखो तीन स्कूल हमारे पास A B and C in different years, दो ईयर है 2010 है और 2015 का डाटा गिवन है हमें। देखो अगर बात करें 2010 की तो हमें गिवन है परसेंटेज ऑफ बॉयज गिवन है out of total strength A B and C में, और नंबर ऑफ गर्ल्स गिवन है हमें। देखो बॉयज का तो परसेंटेज गिवन है और गर्ल्स का नंबर गिवन है। सेम 2015 में भी हमें परसेंटेज ऑफ बॉयज गिवन है और नंबर ऑफ गर्ल्स गिवन है, तीनों स्कूल्स का A B and C school है हमारे पास। क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है what was the total student strength. देखो टोटल स्ट्रेंथ की बात कर रहा है वो, student strength in school A and B together in year 2015। तो ईयर 2015 की बात करी है उसने ए और बी स्कूल में। टोटल स्ट्रेंथ की बात करें तो बॉयज प्लस गर्ल्स दोनों होंगे, तो टोटल स्ट्रेंथ किसके बराबर होगा? देखो total strength will be equal to boys plus girls in school A 2015 plus boys plus girls in school B, वही सेम ईयर है 2015 है, ठीक है। तो सबसे पहले हम boys plus girls in A find out करेंगे 2015 में। तो देखो वो कैसे फाइंड आउट करेंगे हम, देखो हमें गिवन है percentage of boys, percentage of boys school A में कितना है 70% है, तो फिर गर्ल्स कितनी रही होंगी, 100 में से बॉयज का परसेंटेज माइनस कर देंगे, मतलब 30% गर्ल रही होंगी, और 30% की वैल्यू हमें 480 गिवन है, 30% इज इक्वल टू 480 है। देखो तो जब देखो थ-, 480 इज इक्वल टू 30% है, तो बॉयज प्लस गर्ल्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो boys plus girls in A is equal to कितने हो जाएंगे। देखो अगर हमारे पास 30% इज इक्वल टू 480 है, हमें किसकी वैल्यू चाहिए, बॉयज प्लस गर्ल्स की चाहिए, तो 100% की वैल्यू चाहिए हमें। 100% की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 480 डिवाइड बाय 30, ये तो 1% की वैल्यू आ गई, मल्टीप्लाई बाय 100 कर देंगे तो 0 से 0 कैंसिल आउट हो गया, 3 से काटेंगे तो 16 टाइम चला गया, हमारे पास कितने बॉयज आ गए, 1600 बॉयज प्लस गर्ल्स आ गए। देखो ठीक है, अब बात कर लेते हैं हम boys plus girls in school B. तो boys plus girls in school B की जब हम बात करेंगे तो बी के लिए देखो हमें 45% क्या बॉयज गिवन है, तो फिर 55% क्या रही होंगी, गर्ल्स रही होंगी, और 55% की वैल्यू किसके बराबर गिवन है, देखो 660 के बराबर गिवन है हमें क्वेश्चन में। जब 45% बॉयज है तो गर्ल्स कितनी रही होंगी, 660, और 660 इज इक्वल टू 55% है, 100 में से 45% माइनस कर दिया तो 55% की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, देखो 55% की वैल्यू हमें गिवन है 660। हमें किसकी चाहिए, बॉयज प्लस गर्ल्स, मतलब 100% की वैल्यू चाहिए। 100% की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 660 डिवाइड बाय 55, और मल्टीप्लाई बाय क्या कर देंगे, 100 से कर देंगे। तो 11 से फिर ये 5 टाइम चला गया, ये 11 से 60 टाइम चला गया, 5 से काटेंगे देखो ये 1 टाइम गया, ये 12 टाइम चला गया। 12 इंटू 100 करेंगे तो हमारे पास क्या आ गया, 1200 बॉयज प्लस गर्ल्स आ गए। तो टोटल स्ट्रेंथ की बात करेंगे तो हम टोटल स्ट्रेंथ में क्या करेंगे, बॉयज प्लस गर्ल्स और in A plus boys plus girls in B add कर देंगे। तो हम लिख देंगे 1600 प्लस 1200, दोनों को अगर हम ऐड करेंगे तो हमारे पास 2800 आएगा। 2800 क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। टोटल स्ट्रेंथ कितनी आ गई, 2800 आ गई, जो कि हमें देखो ऑप्शन सी में 3 में गिवन है। So option 3 will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।